नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में marking tools, दोस्तों यह चैप्टर आईटीआई के काफ़ी ट्रेड्स में दिया हुआ है और इस चैप्टर से हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करने वाले हैं जो कि काफ़ी बार एग्जाम में पूछे जाते हैं और पूछे भी जा चुके हैं। दोस्तों अगर आपको किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो चलिए दोस्तों आज के क्वेश्चन पेपर को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों किसी जॉब का केंद्र ज्ञात होता है, इसके ऑप्शन हैं ए डिवाइडर द्वारा, बी ऑडलैग कैलीपर द्वारा, सी ट्रेमल द्वारा, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है डिवाइडर द्वारा। दोस्तों मार्किंग की रेखाओं को स्थायी करते हैं, इसके ऑप्शन हैं ए चीजल द्वारा, बी सेंटर पंच द्वारा, सी डॉट पंच द्वारा, डी ये सभी। इसका सही उत्तर है डॉट पंच द्वारा। दोस्तों पंच के प्रयोग में कौन सी सावधानियां आवश्यक नहीं है? इसके ऑप्शन हैं ए सही पंच का चयन, बी छोटे पंच पर बड़े हैमर का प्रयोग प्रश्नावली, सी पंच का नुकीला होना, डी पंच का व्यास अधिक होना। इसका सही उत्तर है पंच का व्यास अधिक होना। दोस्तों मार्किंग हैमर का भार होता है, इसके ऑप्शन हैं ए 500 ग्राम, बी 250 ग्राम, सी 2 किलोग्राम, डी 100 ग्राम। इसका सही उत्तर है 100 ग्राम। दोस्तों डिवाइडर पर जोड़ देता है, इसके ऑप्शन हैं ए रिवेट जोड़, बी स्प्रिंग जोड़, सी स्प्रिंग या रिवेट जोड़, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है स्प्रिंग या रिवेट जोड़। दोस्तों प्रिक पंच का कोण होता है, इसके ऑप्शन हैं ए 60 डिग्री, बी 90 डिग्री, सी 45 डिग्री, डी 30 डिग्री। इसका सही उत्तर है 30 डिग्री। दोस्तों डॉट पंच का कोण होता है, इसके ऑप्शन हैं ए 60 डिग्री, बी 30 डिग्री, सी 90 डिग्री, डी 45 डिग्री। इसका सही उत्तर है 60 डिग्री। दोस्तों सेंटर पंच का कोण होता है, इसके ऑप्शन हैं ए 30 डिग्री, बी 60 डिग्री, सी 90 डिग्री, डी 45 डिग्री। इसका सही उत्तर है 90 डिग्री। दोस्तों गोल रोड के सिरे का केंद्र किस विधि से निकाल सकते हैं? इसके ऑप्शन हैं ए जेनी कैलिपर द्वारा, बी सर्वेस बी सरफेस गेज द्वारा, सी सेंटर हेड द्वारा, डी इन सभी के द्वारा। इसका सही उत्तर है इन सभी के द्वारा। दोस्तों सरफेस प्लेट प्राय कितने ग्रेड में बनी होती है? इसके ऑप्शन हैं ए दो, बी एक, सी तीन, डी चार। इसका सही उत्तर है तीन। दोस्तों सरफेस प्लेट प्राय किस आकार की बनी होती है? इसके ऑप्शन हैं ए वर्गाकार, बी त्रिभुजाकार, सी वृत्ताकार, डी पंचभुजाकार। इसका सही उत्तर है वर्गाकार। दोस्तों मार्किंग किस विधि द्वारा की जाती है? इसके ऑप्शन है ए निर्देश रेखा विधि, बी केंद्र रेखा विधि, सी टेम्पलेट द्वारा, डी इन सभी द्वारा। इसका सही उत्तर है इन सभी द्वारा। दोस्तों मार्किंग टूल्स कौन कौन से हैं? इसके ऑप्शन हैं A scriber, B divider, C trammel, D ये सभी। इसका सही उत्तर है ये सभी। दोस्तों कैलिपर्स प्राय डैश बनाए जाते हैं। इसके ऑप्शन हैं ए मध्यम carbon steel, B high carbon steel, C low carbon steel, D किसी से भी नहीं। इसका सही उत्तर है हाई कार्बन स्टील। दोस्तों ऑडलैग कैलिपर को कहा जाता है। इसके ऑप्शन हैं A hermaphrodite caliper, B leg and point caliper, C jenny caliper, D उपरोक्त सभी। इसका सही उत्तर है उपरोक्त सभी। दोस्तों बी ब्लॉक का प्रयोग किया जाता है। इसके ऑप्शन है ए गोल जॉब को सहारा देने के लिए, बी त्रिभुजाकार जॉब को सहारा देने के लिए, सी आयताकार जॉब को सहारा देने के लिए, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है गोल जॉब को सहारा देने के लिए। दोस्तों कॉम्बिनेशन सेट का साइज कहाँ से लेते हैं? इसके ऑप्शन हैं A centre head, B square head, C blade की लंबाई, डी स्क्राइबर की लंबाई, टेक्निकल ट्रेड्स। इसका सही उत्तर है ब्लेड की लंबाई। दोस्तों पंच के पॉइंट की हार्डनेस कितनी होनी चाहिए? इसके ऑप्शन हैं ए पचपन से पचास से पचपन एच आर सी, बी पचपन से उनसठ एच आर सी, सी चालीस से पचपन एच आर सी, डी साठ से पैंसठ एच आर सी। इसका सही उत्तर है पचपन से उनसठ एच आर सी। दोस्तों ऑटोमेटिक पंच का कोण कितना होता है? इसके ऑप्शन है ए साठ डिग्री या नब्बे डिग्री, बी पैंतालीस डिग्री या साठ डिग्री, सी पैंतालीस या तीस तीस डिग्री, डी तीस डिग्री या साठ डिग्री। इसका सही उत्तर है साठ या नब्बे डिग्री। दोस्तों मार्किंग के लिए क्या आवश्यक नहीं है? इसके ऑप्शन हैं ए ड्राइंग को समझना, बी मार्किंग के लिए औजारों का चयन, सी लकड़ी की समतल मेज, डी मार्किंग स्थायी करने के लिए डॉट पंच का प्रयोग। इसका सही उत्तर है लकड़ी की समतल मेज।
दोस्तों, किसका प्रयोग मार्किंग में नहीं होता है? इसके ऑप्शन हैं A angle plate, B ऑडलक, B ऑडलेक caliper, C universal surface gauge, D drill gauge. इसका सही उत्तर है ड्रिल गेज। दोस्तों, सरफेस प्लेट बनी होती है, इसके ऑप्शन हैं ए पीतल, बी तांबा, C cast iron, D high carbon steel. इसका सही उत्तर है कास्ट आयरन। दोस्तों, एंगल प्लेट का आकार होता है, इसके ऑप्शन हैं ए साठ नब्बे डिग्री पर, बी अड़सठ डिग्री पर, सी पैंतालीस डिग्री पर, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है नब्बे डिग्री पर। दोस्तों, एंगल प्लेट का प्रयोग होता है, इसके ऑप्शन हैं ए धातु के कोण को मोड़ने में, बी असंयत गोल जॉब साधने को, सी कोण की मार्किंग को, डी चाप खींचने को। इसका सही उत्तर है असंयत गोल जॉब को साधने को। दोस्तों, ओडलेग कैलिपर प्रयोग होता है, इसके ऑप्शन हैं ए गोल जॉब का केंद्र ज्ञात करने को, बी तिरछे जॉबों को नापने को, सी समांतर रेखाएँ खींचने को, डी वृत्त खींचने को। इसका सही उत्तर है गोल जॉब का केंद्र ज्ञात करने को। दोस्तों, ओडलेग कैलिपर की टांगे होती हैं, इसके ऑप्शन हैं ए दोनों कुछ गोलाई में, बी सीधी, सी एक सीधी व कुछ गोलाई में, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है एक सीधी व एक कुछ गोलाई में। दोस्तों, डिवाइडर का कार्य है, इसके ऑप्शन हैं ए धातुओं को दो भागों में बांटना, बी चाप व वृत्त खींचना, सी दो भागों को जोड़ना, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है चाप व वृत्त खींचना। दोस्तों, स्क्राइबर का प्रयोग होता है, इसके ऑप्शन हैं ए धातु की सतह खुरचने में, बी धातु पर सुराख करने में, सी सीधी रेखा व समांतर रेखा खींचने में, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है सीधी रेखा व समांतर रेखा खींचने में। दोस्तों, स्क्राइबर का पॉइंट होता है, इसके ऑप्शन हैं ए पंद्रह से बीस डिग्री, बी बारह डिग्री से पंद्रह डिग्री, सी बीस डिग्री से पच्चीस डिग्री, डी पाँच डिग्री से दस डिग्री। इसका सही उत्तर है बारह डिग्री से पंद्रह डिग्री। दोस्तों, सरफेस गेज का प्रयोग होता है, इसके ऑप्शन है ए सतह परिष्करण को, बी सतह की जांच करने को, सी शुद्धिकरण मार्किंग को, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है सतह की जांच करने को। दोस्तों, यूनिवर्सल सरफेस गेज का मुख्य भाग है, इसके ऑप्शन है A adjusting screw, B संग बोतल, बी स्क्राइबर, डी ये सभी। इसका सही उत्तर है ये सभी।
दोस्तों ट्रेमल का प्रयोग होता है, इसके ऑप्शन हैं ए समांतर रेखाओं के लिए, बी बड़े वृत्त व चाप के लिए, सी छोटे वृत्त व चाप के लिए, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है बड़े वृत्त व चाप के लिए। दोस्तों ट्रेमल बीम की लंबाई होती है, इसके ऑप्शन हैं ए सौ मिमी से तीन सौ मिमी, बी दो सौ मिमी से चार सौ मिमी, सी एक सौ पचास मिमी से पाँच सौ मिमी, डी तीन सौ मिमी से पाँच सौ मिमी। इसका सही उत्तर है एक सौ पचास मिमी से पाँच सौ मिमी। दोस्तों वी ब्लॉक का प्रयोग होता है, इसके ऑप्शन है ए गोल जोबों की मार्किंग में आधार को, बी आयताकार जॉब के आधार को, सी गोल जोबों में स्लॉट बनाने को, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है गोल जोबों की मार्किंग में आधार को। दोस्तों बी ब्लॉक का प्रकार नहीं है, इसके ऑप्शन हैं A plain V block, B magnetic V block, C clamping V block, D round V block. इसका सही उत्तर है प्लेन वी ब्लॉक। दोस्तों पंच की धातु होती है, इसके ऑप्शन हैं ए घन धातु, बी माइल्ड इस्पात, सी हाई कार्बन इस्पात, डी हाई स्पीड इस्पात। इसका सही उत्तर है हाई कार्बन इस्पात। दोस्तों पंच का कौन सा प्रकार नहीं है, इसके ऑप्शन हैं A centre punch, B dot punch, C hollow punch, D drilling punch. इसका सही उत्तर है ड्रिलिंग पंच। दोस्तों बेल पंच के साथ प्रयोग नहीं होता है, इसके ऑप्शन है A hammer, B centre punch, C chisel, D ये सभी। इसका सही उत्तर है ये सभी। दोस्तों होलो पंच द्वारा होते हैं, इसके ऑप्शन है ए साफ व सिगर सुराख, बी एक साथ कई सुराख, सी गहराई में सुराख, डी केवल धातु में सुराख। इसका सही उत्तर है साफ व सिगर सुराख। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो यह वीडियो अपने फ्रेंड्स को शेयर ज़रूर करें ताकि उन्हें भी इसका फ़ायदा मिल सके। अगर इस वीडियो को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल या फिर सुझाव है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।